के चहीते सौरभ भारत द्वाज ने किया नाकाम्याम सौरभ भारत द्वाज ने धागे कॉंग्रेस पर तीखे सवाल लगाए बहुत ही गंभीर आरोब नमश्कार थिंग टैंक पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हमने देखा कि जब से किंद्र सरकार 19 मई क को अध्यादेश लेया क्यार आई और सुप्रीम कोट के फैसले को पलट दिया कि दिल्ली में जो भी आईये सद्धिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की पावर है वो सिर्फ और सिर्फ LG के पास है पूरी पावर LG के पास है इसमें एक कमेटी का गठन किया किया जिसमें ह लगाया गया है कि वो अपनी राय रख सकते हैं लेकिन अंतिम फैसला LG का ही होगा जिसके बाद अर्विंद के जिवाल पूरी तरह से बौक्रा गए जिसके बाद लगातार विपक्ष को इकत्र करनी की कोशिश करने लगे क्योंकि हमने देखा कि दिल्ली में LG और निर्णय को मान ले यह उन्हें सुईकार नहीं होगा जिसके लिए वो अध्यादेश को रोकने के लिए लगातार विपक्ष को इकत्ता करने की कोशिश कर रहे थे और लंबे-लंबे सफर तै कर रहे थे हमने देखा कि यहां पर दिल्ली से मुंबई दिल्ली से लखनाउ दि यानि कि सीधे तोर पर सटीक बात करें तो यह जो विपक्ष के निता है यह वो भूल गए कि कभी अर्विंद की जिवाल इनके उपर आरोपों की बोचार किया करता था और पूरी लंबी लिस्ट आरोपों की बना कर इनके खिलाफ घूमा करता था बड़े-बड़े आरोप अर्विंद के जिवाल के द्वारा ही लगाए जाते थे ऐसे में हमने देखा कि सरद पवार अर्विंद के जिवाल के साथ अध्यादेश यहां पर देखिए सिर्फ और सिर्फ नरिंद्र मोदी के खिलाफ जाने के लिए यह भूल गए कि यह वही अर्विंद के जिवाल है जो कभी इन पर आरोब लगाया करता था जिसके लिए इस सारे चीज भूल कर अरविंद के जिवाल के साथ जुडने लगे शरत पवार जो भूल गए कि उनके खिलाब कितनी अभध्र भाशा का प्रयोग करते हुए और विंद्ध के जिवाल बोला करते थे आरोप लगाया करते थे अकलेश यादव भूल गए कि उनके पिटा मुलायन सिंग यादव पर कैसे कैसे और विंद्ध जिवाल के द्वारा लगाये गए थे तेज़श्वी यादब भूल गए कि इनके पिता लालू प्रसाद यादब पर कितने तीके सवाल कितने तीके आरोपो की बोचार यही अर्विंद के जवाल किया करते थे लेकिन सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मूरी जी का विरोध करने के लिए यहाँ पर यह सारे ही निता अर्विंद के जवाल के साथ जुड़ने लगे अब सीधे तोर पर देखा जाए तो एक ओफर अर्विंद के जवाल ने कॉंग्रेस को भी दिया कि राहुल गांधी और उनकी कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे थोड़ा समय दे और अर्विंद के जवाल से इसके बारे में मुलाकात करे लेकिन राहुल गांधी ने के जवाल को पीठ दिखा दी राहुल गांधी ने के जवाल के साथ मुलाकात नहीं की और सीधे सीधे वो विदेश भाग गए जिसमें विदेश में तो क्या ही गुल राहुल गांधी ने खिलाए, अपने ही देश का अपमान किया, सब ने देखा लेगन यहां पर वो कहते हैं कि खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे, अब यहां पर वही खिस्यानी बिल्ली है एक तरफ तो किजवाल की अभी उमीद नहीं टूटी है कि अभी भी राहुल गांधी और मलिकार जुन खड़गे से मुलाकात हो सकती है जिसके लिए 23 माई को फिर से विपक्ष को एकत्र करने के लिए एक कार्यक्रम 23 जून को आयूजित किया जा रहा है लेकिन अभी अर्विंद किजवाल की कही ना कहीं उमीद है वो टूटी नहीं है क्योंकि अभी 23 जून को पूरे विपक्ष को एकत्र करने के लिए एक कार्यक्रम आयूजित किया जा रहा है जहांपर सारे ही सारे विपक्षियों को एक जुट होने के लिए आमंत्रित किया गय जिसके बाद जो केजिवाल को उमीद है उन पर पानी फेदने का काम किया है सौरभ भारत द्वाज ने तीखे सवालों की बोचार कॉंग्रेस पार्टी पर कर दी है और आरोप लगाए है कि कॉंग्रेस पार्टी तो आम आदमी पार्टी को कॉपी कर रही है खेर दोस्तों इन सब के बाद अब अर्विंद के जिवाल की इस कोशिश को ना काम्याब कहें पूरी तरह विफल करें या फिर कहें किये कराई पर पानी फेदने का काम सौरभ भारत द्वाज ने कर दिया है अर्विंद के जिवाल ने बिचारे ने इतनी मेहनत की इतने लंबे-लंबे सफर तक किये जिसके बाद एकत्र करने की विपक्ष को कोशिश की लेकिन सौरभ भारत द्वाज ने जो कॉंग्रस के ऊपर तीके आरोप लगाए हैं सवाल दागे हैं उसके बाद ये कोशिश पूरी तरह से नकाम्याब होती हुई दिखाई दे सकती है दरसल सौरभ भारत द्वाज ने आरोप लगाए हैं कि कॉंग्रस पार्टी पूरी तरह से अब आम आद्मी पार्टी को कौपी कर रही है जैसे कि दिल्ली में जो फ्री बस सेवा महिलाओं के लिए चलाई गई वैसी ही फ्री बस सेवा के वादे करनाटक में कॉंग्रस पार्टी ने किये वहीं दूसरे तरफ बाकी चीजे जैसे की दिल्ली में फ्री बिजली दी जा रही है फ्री बिजली के वादे कॉंग्रस ने करनाटक में किये इसके अलावा फ्री पाने के वादे भी कॉंग्रस ने करनाटक म पर देखा जाए तो यहां पर जो कॉंग्रेस की जड़े काटने का काम यहां पर अर्विंद के जिवाल ने किया था तो कॉंग्रेस भी यहां पर अब उनके पैत्रे अपना कर अब आम आदमी पार्टी की जड़े काटने की कोशिश कर रही है हमने देखा कि अगर राहुल गा और कॉंग्रेस पार्टी अध्यादेश को रुपाने के लिए आम आदमी पार्टी का साथ दे क्योंकि यहां पर उनके निता नाराज है और यहां पर चीक चीक कर कह रहे हैं कि जैसे दिल्ली और पंजाब में कॉंग्रेस पार्टी की जड़े काट कर यहां पर अर्विंद की पिर रोज़ेश पार्टी क्यों करने ने उनकी आम आदमी पार्टी सरकार बनाई है वसे फिरसे यह को कर सकते हैं और कर भी रहे हैं आगे जाकार अब चुनाव आने वाले राजस्थान में मध्यपरर्देश में और क्या जगए ऐसी हैं किई राज़े हैं जहांपर चुनाव आने वाले हैं यहाँ पर कॉंगरस पर्टी पूरी पूरी तैयारी कर रही है कि कैसे भी कुछ भी पैत्रे अपना कत लगातार यहां पर कुछ भी कर कि अपनी सत्ता हासिल कर ले चाहे उसके लिए जूटे वादे ही क्यों ना करने पड़े चाहे उसके लिए अर्विंद के जिवाल को कौपी ही क्यों ना करना पड़े लेकिन सुरब भारतवाज ने जो ये बाती कहीं है जो आलोप लगा रहे हैं तो अब इससे आम आदमीपाठी यानि कि तो वो उमीद पूरी तरह से तूट गई है और इसको तोड़ने का काम क्या है उन्हें के चहीते सौरब भारत द्वाच ने तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है फिर मुलाकात होगे ऐसी वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें तिंग टैंग